हेलो, आज हम इस वीडियो में Cell Referencing के बारे में जानेंगे। जो फर्स्ट Cell Referencing है वो है relative referencing, दूसरी जो Cell Referencing है वो है AbsoluteReferencing, और जो तीसरे प्रकार की Cell Referencing है वो है MixedReferencing. तो सबसे पहले ये Cell Referencing है जो फॉर्मेट होता है इस तरह का होता है। जो AbsoluteReferencing का फॉर्मेट होता है वो इस तरह का होता है। यहाँ पे AbsoluteReferencing में डॉलर साइन रोज और कॉलम के साथ लगाया जाता है। तो ये देखो, डॉलर साइन को लगाने के लिए हम यहाँ पे फंक्शन की एफ फोर प्रेस करते हैं। एफ फोर प्रेस करने पे ये डॉलर साइन यहाँ पे लग के आ जाता है। इसके बाद MixedReferencing है। ये जो MixedReferencing होता है ये दोनों से बना होता है, एक relative referencing और एक AbsoluteReferencing. ये जो यहाँ पे फार्मूला लिखा हुआ है, इस फार्मूला में हम ये चेक करेंगे कि AbsoluteReference कौन सा है और relative reference कौन सा है। तो ये देखो यहाँ पे इक्वल टू के बाद यहाँ पे ए, तो ए क्या है, ये कॉलम नेम है। तो ये जो कॉलम नेम यहाँ पे लिखा हुआ है ये relative reference है, क्योंकि यहाँ पे डॉलर साइन इसके आगे नहीं लगा हुआ है। इसके बाद डॉलर लगा हुआ है, डॉलर के बाद यहाँ पे वन, तो ए वन वन जो है रो है, तो रो के आगे यहाँ पे डॉलर साइन लगा हुआ है। इसका मतलब यहाँ पे AbsoluteReference भी यूज़ हुआ है। इसके बाद यहाँ पे प्लस लिखा हुआ है, प्लस लिखने के बाद यहाँ पे बी जो कॉलम है इसके आगे यहाँ पे डॉलर लिखा हुआ है। तो ये जो बी कॉलम है इसको यहाँ पे फ्रीज किया हुआ है। फ्रीज का मतलब ये है कि इसको फिक्स किया हुआ है बी कॉलम को, तो इसके आगे यहाँ पे डॉलर लगाया हुआ है। ये जो टू है यहाँ पे ये रो है, तो रो जो है यहाँ पे relative reference है, तो इसके आगे यहाँ पे डॉलर नहीं लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये टू जो है relative reference है और ये जो बी है ये AbsoluteReference है। तो Cell Referencing को हम यहाँ पे डिटेल में समझेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे शीट नंबर थ्री पे क्लिक करेंगे तो ये शीट नंबर थ्री यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद यहाँ पे ये Cell Referencing दिया गया है। तो Cell Referencing के ये तीन प्रकार है यहाँ पे। सबसे पहला जो है relative referencing है, तो इसकी यहाँ पे डेफिनेशन दी गई है। तो डेफिनेशन है, जब हम किसी फार्मूला को एक सेल से दूसरे सेल में कॉपी करते हैं तो अगर वह चेंज हो जाए तो उसको हम relative referencing कहते हैं। तो सबसे पहले हम इसको समझेंगे। यहाँ पे ये डेटा लिखा हुआ है जिसमें कि नेम लिखे हुआ है, ये सारे नेम है। इसके बाद ये इंग्लिश सब्जेक्ट है और इसके नीचे यहाँ पे मार्क्स दिए गए हैं। ये मैथ्स सब्जेक्ट है, इसके नीचे यहाँ पे मार्क्स दिए गए हैं। इसके बाद हम यहाँ पे relative referencing इसको करेंगे।
तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, ये इंग्लिश सब्जेक्ट और ये मैथ सब्जेक्ट, इन नंबर्स का यहाँ पे टोटल करेंगे। तो टोटल करने के लिए हम यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू लिखा, इक्वल टू लिखने के बाद किसका टोटल करना है, इंग्लिश ये सब्जेक्ट है, ये मंजीत, इसके नंबर यहाँ पे इंग्लिश में 88 है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी फोर। इसके बाद प्लस करेंगे, ये मार्क्स भी यहाँ पे प्लस करने हैं, तो इस सेल पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद तो ये देखो यहाँ पे ये इंग्लिश सब्जेक्ट और ये मैथ्स सब्जेक्ट, मंजीत ने इंग्लिश में 88 लिए हुआ है और मैथ्स में 78 लिए हुआ है और इनका जो टोटल है 166 यहाँ पे आ गया है। तो ये जो है इनका टोटल आ गया है। टोटल आने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद ये देखो सभी मार्क्स का टोटल यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद हम relative referencing में ये देखेंगे कि ये जो सभी का यहाँ पे फार्मूला है चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये देखो यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये देखो B four plus C four, ये देखो बी जो है कॉलम है और सी जो है रो है, तो यहाँ पे B four plus C four, तो सी फोर क्या है, ये सी है और ये फोर रो है, तो ये यहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है B four plus C four. इसके बाद हम ये देखेंगे कि नीचे कौन सा फार्मूला लगा हुआ है। एस्केप की प्रेस करेंगे, एस्केप की प्रेस करने के बाद नीचे यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे B five plus C five, तो ये जो है फार्मूला यहाँ पे चेंज हो गया है। तो ये देखो यहाँ पे ये जो फार्मूला है ऊपर फार्मूला अलग लगा हुआ है और नीचे ये जो फार्मूला अलग लगा हुआ है। अब नीचे चेक करेंगे तो उसमें भी ये फार्मूला अलग होगा, तो एस्केप की प्रेस करेंगे, प्रेस करने के बाद नीचे यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है B six plus C six, ये यहाँ पे फार्मूला चेंज हो गया है। इसके बाद नीचे चेक करेंगे तो एस्केप की प्रेस करेंगे, इसके बाद यहाँ पे नीचे डबल क्लिक करेंगे तो नीचे ये फार्मूला लगा हुआ है B seven plus C seven. इसी प्रकार नीचे यहाँ पे एस्केप की प्रेस करेंगे और नीचे यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ भी फार्मूला चेंज हो गया है। तो जब हम फार्मूला को एक सेल से दूसरे सेल में कॉपी करते हैं और अगर ये फार्मूला चेंज हो जाता है तो हम उसको relative referencing बोलते हैं। इसके बाद Cell Referencing में दूसरा है AbsoluteReferencing. AbsoluteReferencing को डॉलर के साथ लिखा जाता है। जब हम फार्मूला को एक सेल से दूसरे सेल में कॉपी करने पर वह चेंज ना हो तो उसको हम AbsoluteReferencing कहते हैं। ये देखो यहाँ पे हम इसको समझेंगे। ये यहाँ पे डेटा दिया गया है, ये नेम है, ये इंग्लिश सब्जेक्ट है, इसके मार्क्स है, ये मैथ सब्जेक्ट है, इसके मार्क्स है और इनका यहाँ पे दोनों सब्जेक्ट का टोटल किया हुआ है।
टोटल करने के बाद यहाँ पे हम परसेंटेज निकालेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल टू लगाएंगे। इक्वल टू लगाने के बाद परसेंटेज निकालने के लिए ये जो टोटल होता है इस सेल पे क्लिक करेंगे, जहाँ पे टोटल हुआ है यहाँ पे क्लिक किया तो ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा आई फोर। ये देखो आई कॉलम है और ये फोर रो है, आई फोर यहाँ पे आ गया है। इसके बाद डिवाइड करेंगे, ये डिवाइड किया, किससे डिवाइड करना है, ये हमारे पास दो सब्जेक्ट है तो total marks of two subject ये यहाँ पे टू हंड्रेड है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम टू हंड्रेड इस सेल पे क्लिक करेंगे। इस सेल पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो जे कॉलम है और ये टेन रो है, ये देखो ये रो टेन है तो जे टेन यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद और इनकी जो परसेंटेज है एटी थ्री परसेंट है। अब हम सभी की परसेंटेज देखेंगे तो सभी की परसेंटेज यहाँ पे नहीं आएगी क्योंकि यहाँ पे एरर शो हो जाएगी। ये करके देखते हैं, यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये फर्स्ट की तो यहाँ पे परसेंटेज निकल के आ गई, लेकिन आगे जो है ये यहाँ पे परसेंटेज निकल के नहीं आई, यहाँ पे एरर शो हो रही है। एरर को हटाने के लिए यहाँ पे सभी की परसेंटेज निकालने के लिए हम ये जो वैल्यू है ये टू हंड्रेड इसको यहाँ पे फ्रीज करेंगे। फ्रीज का मतलब ये है कि इसको फिक्स करेंगे। तो फिक्स करने के लिए हम डॉलर साइन लगाते हैं। तो डॉलर साइन लगाने के लिए फिर यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे डिवाइड किया हुआ है जे टेन। तो जे टेन क्या है, ये टू हंड्रेड यहाँ पे लिखा हुआ है, ये जे कॉलम है और टेन रो है। तो इसको हम रोज़ और कॉलम को यहाँ पे फ्रीज करेंगे। तो फ्रीज करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे डॉलर साइन लगाएंगे। तो जे कॉलम के आगे भी डॉलर साइन लगाएंगे और टेन रो है इसके आगे भी डॉलर साइन लगाएंगे। तो डॉलर साइन लगाने के लिए हम कीबोर्ड से डॉलर साइन लगा सकते हैं, या अगर हम कीबोर्ड से डॉलर साइन को नहीं लगाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे लास्ट में यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये कर्सर लास्ट में आ जाएगा। इसके बाद हम कीबोर्ड से फंक्शन की प्रेस करेंगे एफ फोर, ये एफ फोर फंक्शन की प्रेस की तो ये देखो एफ फोर फंक्शन की प्रेस करने पे ये कॉलम है जे, इसके आगे भी डॉलर लग गया और ये जो रो है टेन इसके आगे भी डॉलर लग गया। तो इस तरह से कॉलम और रोज को हम यहाँ पे डॉलर लगा सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ से ये जो कॉलम है जे इसका डॉलर साइन यहाँ से हट जाए तो फिर हम यहाँ पे फंक्शन की एफ फोर प्रेस करेंगे। यहाँ पे एफ फोर प्रेस किया तो एफ फोर प्रेस करने पे ये देखो जे के आगे यहाँ पे डॉलर साइन था, यहाँ से हट गया। अगर हम यहाँ पे रो के आगे से डॉलर साइन हटाने जाते हैं और जे के आगे लगाने जाते हैं तो फिर हम यहाँ पे फंक्शन की एफ फोर प्रेस करेंगे। ये देखो प्रेस की, तो इससे क्या होगा, ये जो टेन है यहाँ से डॉलर साइन हट जाएगा और ये जो कॉलम है यहाँ पे डॉलर साइन लग जाएगा। इसके बाद अगर हम कॉलम और रोज दोनों का यहाँ पे डॉलर साइन हटाने जाते हैं तो फिर फंक्शन की एफ फोर प्रेस करेंगे। ये देखो एफ फोर प्रेस किया तो ये दोनों का यहाँ पे डॉलर साइन हट जाएगा। अगर हम दोनों को फ्रीज करना चाहते हैं रोज़ और कॉलम को, तो दोनों के आगे डॉलर साइन लगाएंगे। तो इसके लिए फिर से हम यहाँ पे फंक्शन की प्रेस करेंगे एफ फोर, तो ये देखो ये यहाँ पे दोनों के लिए डॉलर साइन लग के आ जाएगा। जे टेन यहाँ पे ये फ्रीज हो गया है। फ्रीज होने के बाद जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो सभी की परसेंटेज यहाँ पे निकल के आ जाएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे तो ड्रैग करने के बाद ये देखो सभी की परसेंटेज यहाँ पे निकल के आ जाएगी। ये रोहन इसकी परसेंटेज आ गई है, ये सुनील इसकी परसेंटेज आ गई है, अजय इसकी आ गई है, विजय इसकी आ गई है। तो इस प्रकार यहाँ पे हम AbsoluteReferencing का यूज़ कर सकते हैं। अगला जो है Cell Referencing में MixedReferencing है। इसकी डेफिनेशन यहाँ पे दी गई है। ये दोनों से मिलकर बनता है। दोनों का मतलब यह है कि ये relative और AbsoluteReferencing दोनों से मिलकर बना हुआ है। जब किसी फार्मूला को एक सेल से दूसरे सेल में कॉपी करने पर कुछ पार्ट चेंज हो जाए तो उसे MixedReferencing कहते हैं। तो MixedReferencing को यहाँ पे हम समझेंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये टू है इसको मल्टीप्लाई करेंगे और ये टू है इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई करने के लिए यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू लिखेंगे। इक्वल टू लिखने के बाद इस सेल पे क्लिक करेंगे, इस सेल को मल्टीप्लाई करना है। इस सेल का नेम यहाँ पे आ जाएगा एल फोर, तो एल ये कॉलम है और फोर रो है, एल फोर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे मल्टीप्लाई यहाँ पे लिखा, लिखने के बाद किसको मल्टीप्लाई करना है, इसको मल्टीप्लाई करना है। इसके बाद ये देखो एम कॉलम है और ये ऊपर थ्री रो है, ये ऊपर वाली रो आ गई, तो ये एम थ्री आ गया। एम थ्री आने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये यहाँ पे मल्टीप्लाई होके आ जाएगा। ये तो यहाँ पे सही आया, लेकिन जब हम इसको यहाँ पे आगे ड्रैग करेंगे, ये देखो इसको ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद इसको नीचे फिर यहाँ पे ड्रैग करेंगे, तो, तो ऐसा करने पे ये देखो यहाँ पे ये जो मल्टीप्लाई होके आ रहा है, इसका मल्टीप्लाई और इसका मल्टीप्लाई, तो ये मल्टीप्लाई गलत है यहाँ पे, ये थ्री और यहाँ पे थ्री, ये मल्टीप्लाई गलत है। इसके बाद ये मल्टीप्लाई गलत है। तो इसको हम यहाँ पे सही करने के लिए, तो इसको सही करने के लिए हम यहाँ पे MixedReferencing का यूज़ करेंगे। सभी को सिलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद इसको डिलीट किया, डिलीट करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे इक्वल टू लिखेंगे।
इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करना है तो ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा एल फोर। इसके बाद यहाँ पे मल्टीप्लाई लिखेंगे, ये मल्टीप्लाई लिखा। इसके बाद इसको मल्टीप्लाई करना है, इसके बाद एंटर प्रेस करना है तो ये फोर यहाँ पे आ गया है। आने के बाद फिर यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे ये फार्मूला आ जाएगा। फार्मूला आने के बाद हमने यहाँ पे क्या करना है, ये जो एल है, एल क्या है, ये कॉलम है, ये एल कॉलम, इसको हमने यहाँ पे एब्सोल्यूट करना है। एब्सोल्यूट का मतलब ये है कि यहाँ पे इसको फ्रीज करना है, तो यहाँ पे डॉलर साइन लगाएंगे इसके आगे। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डॉलर लगाएंगे, ये डॉलर यहाँ पे लगाया तो ये एल जो है यहाँ पे ये कॉलम है, ये यहाँ पे फ्रीज हो गया है। ये यहाँ पे यूज़ किया हमने डॉलर साइन। यहाँ पे ये जो रो है फोर, इसको फ्रीज नहीं करेंगे। ये जो मल्टीप्लाई किया हुआ है एम थ्री, अब एम कॉलम को यहाँ पे हम फ्रीज नहीं करेंगे, इसको यहाँ पे एब्सोल्यूट नहीं करेंगे, रो को यहाँ पे हम फ्रीज करेंगे। तो फ्रीज करने के लिए इसके आगे हम यहाँ पे डॉलर साइन लगाएंगे। ये रो के लिए डॉलर साइन हमने यूज़ किया, ये डॉलर साइन यहाँ पे लगा दिया। लगाने के बाद यहाँ पे हम एंटर प्रेस करेंगे, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे कॉलम और रोज़ को हमने फ्रीज कर दिया है। इसके बाद जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको आगे ड्रैग करेंगे, ड्रैग करने के बाद इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे तो ये देखो यहाँ पे ये जो मल्टीप्लाई होके आ गया है, ये बिल्कुल सही यहाँ पे आ गया है। तो इस तरह से Mixed Referencing का यूज़ करके हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने Cell Referencing के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।